मैं श्वेता स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल SG Food World में। गर्मियों के इस धुआंधार मौसम में मैं लाई हूँ आपके लिए एक राहत भरी ड्रिंक, स्पेशल और बिल्कुल आसानी से बनने वाली, जिसका नाम है बेल शरबत। ये मीठी मीठी ठंडी ठंडी मज़ेदार ड्रिंक सिर्फ पीने में ही मज़ेदार नहीं है, इसके फ़ायदे भी बहुत ज़्यादा हैं। तो आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे बेल शरबत के फ़ायदे और बेल शरबत को बनाने का तरीका। रेसिपी की शुरुआत करने से पहले आइए दोस्तों SG Food World को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल बटन प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन के लिए। मार्केट से अगर आप बेल खरीदते हैं तो देखिए ऐसी बेल होनी चाहिए जो हल्के हल्के ब्राउन से स्पॉट्स होंगे, मतलब वो बिल्कुल पकी हुई बेल है और हल्के रंग की होती है। अब ये बेल लेंगे और इसको belan की मदद से या किसी बट्टे की या किसी भी भारी चीज़ से इसे तोड़ेंगे। बाहर से ये बिल्कुल सख्त होती है, जैसे कोकोनट होता है। इसको आप ज़मीन पे मार के भी तोड़ सकते हैं। तोड़ने के बाद आप देखेंगे अंदर का जो फूस है वो डार्क येलो कलर का होता है, तो ये मतलब बिल्कुल राइप फ्रूट है। अब एक बाउल में ये पल्प निकाल लेंगे स्पून की मदद से। एक बेल में मीडियम साइज़ की कम से कम आठ से नौ गिलास बेल शरबत बनता है, तो मैंने इसमें आधी क्वांटिटी ली है। बाकी पे आप सेलोफेन पेपर रैप कर दीजिए, नेक्स्ट डे आप इसको आसानी से यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें मैं पानी डाल रही हूँ ताकि ये अच्छे से भीग जाए। इसको स्पून से अच्छे से मैश कर लेंगे। आप देख सकते हैं ये वाइट रंग के जो हैं वो बीज हैं। जो इसके बीज हैं वो पिसने नहीं चाहिए, इसलिए हम इसको मिक्सी जार में नहीं डालते हैं, इसको छन्नी की मदद से ही छानेंगे। बीज जो है कड़वे होते हैं, उससे बेल शरबत कड़वा हो सकता है। बेल का पल्प जो है वो सॉफ्ट हो जाए, इसके लिए इसको एक घंटे के लिए ढक के रख देंगे। बहुत ही मीठा होता है ये बेल का शरबत, तो ज़रूर ट्राई करें। अब ये पल्प बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, आसानी से इसका शरबत बन सकता है। अब एक बाउल लेंगे और उसके ऊपर रखेंगे एक छन्नी। छन्नी की मदद से पल्प को छान लेंगे। ये बेल जो है बहुत ही ठंडक देने वाली होती है, इसलिए ये बेल शरबत गर्मियों के मौसम में लू से बचने के लिए एक रामबाण है। जिस किसी को भी पेट की दिक्कत रहती है उसे बेल शरबत ज़रूर पीना चाहिए, इससे पेट की दिक्कतें कम होती हैं, डाइजेशन में बहुत हेल्प करता है ये। और भी कई फ़ायदे हैं बेल के, जैसे कि स्किन इन्फेक्शन से बचाता है, ब्लड प्योरीफायर की तरह ये काम करता है, डायबिटीज़ भी मैनेज करता है। इतने फ़ायदे सुन के ट्राई तो करना बनता है। पल्प को अच्छे से छान लेंगे। मैंने यहाँ पे तकरीबन एक डेढ़ गिलास पानी और ऐड किया है ताकि जो पल्प है वो अच्छे से छन जाए। थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करके पल्प को भिगो के उसको छाना है।
अब मैं ऐड करूँगी इसमें चार टेबलस्पून के करीब mishri. ये धागे वाली mishri को पाउडरी फॉर्म में मैंने बना के तब इसमें ऐड किया है। आप चाहें तो चीनी भी ऐड कर सकते हैं या फिर हनी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक नींबू का रस। बहुत ही अच्छा स्वाद आने वाला है इस बेल शरबत में इस नींबू के टेस्ट से। साथ ही साथ इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून Kala namak और एक चौथाई टीस्पून ही Sendha namak. अच्छे से स्टर कर लेंगे। बिल्कुल तैयार है ये सर्व करने के लिए। Easy to make, ready to serve drink bel sharbat. गर्मियों के मौसम में रामबाण है ये लू के लिए। ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। अपने हिसाब से इसमें Ice cubes ऐड कीजिए और सर्व कीजिए। आपके कमेंट्स एंड सजेशंस का मुझे बहुत बेसब्री से वेट रहता है, तो ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ अपने बढ़िया बढ़िया कमेंट्स। मिलूंगी ऐसी ही और बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए good bye, take care. Don't forget to like, share and subscribe.